नमस्कार दोस्तों मैं अरोन एक वाफिर से आप सभी के computer practical लैब में हरतिक सौत करता हूँ दोस्तों आज की बेटे मात करेंगे कि इस तरीके के pen card में अगर नाम डिटो बर्त और उसके pen card नमर को चेंज करना हो तो कैसे करेंगे तो दोस्तों इस तरीके से यहां पर देखिए म मेरे पस मेरा यह pen card है और मैं यहां पर राइट क्लिक करके open with में जाके इसे print में open कर लेता हूँ तो दोस्तों देखिए मेरा MS Paint open हो गया है MS Paint के अंदर मेरा यह pen card है और हम यहां पर इसको कुछ edit करेंगे तो दोस्तों edit करने से पहले मैं आपको यह चीज़ बताना चाहता तो background यहां पर दो तो रखिके एक इसमें आपर light background है और एक dark background है इस तरीके editing करने में थोड़ा सा background को erase करने में editing का पता चलता है देखिए कुछ इस तरीके से यह देखिए यहां पर हम इसको इस तरीके से erase करेंगे background को तो पूरा clear image यह नहीं आएगा और वो एक edit किया print में open करने के बाद दोस्तों देखिए यह जो मेरा pen card है यह सिर्फ एक तरीके से मानके चलिए मुझे इसे background की तरह के से use करना है तो यह background है यहां पर erase है इसका तो मैं यहां पर इसके background की support लूँगा तो यहां पर क्या है कि दोस्तों देखिए मुझे यहां पर इस वाले area क selection करना है क्योंकि जो मेरा अरुन कुमार लिखा हूँ है वो इतने area में लिखा है और date of birth भी इतने area के अंदर है तो मैंने इस area को यहां से copy कर लिए control c और copy करने के बाद हम अपने पुराने वाले pen card में आजेंगे और यहां पर हम इसे paste कर देंगे पिष्ट करने के बाद दो बाकि आप new text भी यहां पर add कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों देखें नीचे वाला area भी कुछ इसी background का है तो यहां पर permanent account number की नीचे का background कुछ इस तरीके से हम copy कर लेंगे control c और यहां पर हम इसे paste कर देंगे पिष्ट करने के बाद इस area को भी उठा के लिए क्याएंगे और भी वो थोड़ा सा स्ठीक से match नहीं हो आता जब यह match हो जाए तो आप इसको छोड़ सकते हैं तो दोस्तों देखें कुछ इस तरीक से background में मिल गया है अब यहां पर इसके बाद दोस्तों यह हमारा दो काम हो चुके हैं इसमें यह दो area दो चीज़ें हम पर हमने erase कर दी हैं इसके बाद दोस्तों देखें हमें यहां पर अपने टेक्स को एडिट करना है तो टेक्स को एडिट करने के लिए यहां यह वाले इस टूल पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहां पर क्लिक करने के बाद यहां करसर को क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहां पर आप जो नाम आप देना चाहते हैं वो नाम हम यहां पर लिखेंगे तो दोस्तों देखे पैन कार्ड में जो लैटर लिखे होते हैं नेम क्यों चैट डिटो बर्थ क्यों वो कैपिटल में लिखे होते हैं तो हम पंकज कुमार कैपिटल में लिख लेते हैं एक एंटर मारके यहां पर डेटो बर्थ भी हम लिख लेते हैं डेटो बर्थ हम उसी फॉर्माट में लिखेंगे जैसे पैन कार्ड में लिखी जाती है इस तरीके से हम यहां पे इसको लिख लेते हैं लिखने के बाद हम इसको अलाइन करेंगे अलाइन देखिए दोस्तों जिस तरीके से पैन कार्ड मे हमारा font है वो कुछ इसी font face में चलता है दोस्तों अब यहां पर हम इसका pen card number भी लिख लेते हैं तो यह हमने pen card number भी लिख लिया सेम इसका भी वही size रहेगा और font का face भी रहेगा aerial तो दोस्तों देखिए इस तरीके को एडिट करने से पहले हम फिर से इस tool की मदद से अपने नए वाले pen card में आएंगे और इस area को उठाएंगे signature वाले को तो दोस्तों यहां देखिए हमारा जो signature है वो उपर की तरफ का भी है उपर की तरफ जा रहा है तो हम थोड़ा सा area ज्यादा ले करेंगे उपर का तो इस तरीके से हम इसको selection कर लेंगे और copy कर लेंगे और यहां पर लाके हम इसे paste कर देंगे पेश्ट करने के बाद sorry दोस्तों यह थोड़ा सा frame में आ गया है दुबारा से मैं इस वाले tool को ले ले लेता हूँ और अब यहां पर हम इस signature आड़ कर सकते तो यहां पर देखिए दोस्तों एक pencil दी हुई है इस pencil पर आप किलिक किजिए और एक digital signature यहां पर कर लीजिए तो दोस्तों इस तरीके से मैं थोड़ा सा इनका काम अब खतम हो गया है अब दोस्तों हमने जो edit किया है उस pen card को हम open करेंगे तो open करने के बाद दोस्तों देखिए इसकी quality भी बिल्कुल ठीक है आप इसका print निकाल सकते हैं यह blur नहीं आएगा और edit भी आपका बहुत खुबसूरत तरीके से हो चुका है दोस्तों ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्या करें